इंदौर से नेक्स्ट कॉलर हैं बद्री सिंह, स्वागत है आपका।
हाँ, धन्यवाद मैडम।
बताइए, प्रश्न करिए।
ये हकीम साहब नमस्कार।
जी जय हिंद, आदाब।
हाँ, पहले दवा चल रही है आपके पास में से गोंद मोरिंगा वाली,
हम्म
और मेरी पत्नी को तबीयत जरा खराब है, जरा क्या बहुत ही ज्यादा है वैसे, उसको घुटने में दर्द पहले से ही था
हम्म
और जिसके बाद में उनको लकवा आ गया,
हम्म।
तो उसके अंदर वो ब्लड प्रेशर भी बढ़ा और शक्कर भी है उनको, तो उनके लिए क्या करना है?
अच्छा देखिए, इसी से मैं डरता हूँ कि व्यूअर्स इस बात को समझ लें कि 40-45 के बाद कभी भी लकवा हो सकता है, फालिज हो सकता है, पैरालिसिस जिसे कहते हैं, और इससे आदमी टूट जाता है, अंदर से टूट जाता है। तो जिनकी भी ऐसी उम्र है 45 साल या उससे ज़्यादा, वो अपना खून को पतला करने के लिए दवा लिया करें, कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए दवा लिया करें। और बहुत अच्छा नुस्खा मैं एक बताता हूँ और कहता हूँ कि आपको अगर रोग नहीं भी है तो लिख ज़रूर लें, पता नहीं कल मैं बताने वाला रहूँ ना रहूँ, आपके पास लिखा होगा तो ये रोग घर घर में पहुँच रहा है। और ये नुस्खा इतना अच्छा है, दुनिया का माना हुआ नुस्खा है। ये जब हार्ट के ऑपरेशन नहीं हुआ करते थे, सर्जरी नहीं हुआ करती थी, ये उस वक्त का नुस्खा है। और ये तमाम हकीमों और वैद्यों ने इस पर मोहर लगाई है। तो लिख लीजिए, अपनी पत्नी के लिए आप खुद तैयार करें ये नुस्खा, और फिजियोथेरेपी ज़रूर करें, उनकी एक्सरसाइज ज़रूर करते रहें। और लीमू, जो नींबू जिसे कहते हैं, उसका रस 1 लीटर निकाल लें, नींबू का रस 1 लीटर, लहसुन का रस 1 लीटर और अदरक का रस 1 लीटर, ये 3 लीटर हो गया। 1 लीटर जैतून का सिरका ले लें और इनको मिक्स कर दें। ये दवा हो गई 5 महीने की। अक्सर इसमें लोग को फ़ायदा हो जाता है, ज़रूरत पड़े तो और भी बना सकते हैं। 3 चम्मच सुबह, 3 चम्मच दोपहर, 3 चम्मच शाम, खाने के बाद इन्हें पिला दिया करिए। ज़रा तेज़ होता है, लेकिन ये उस कोलेस्ट्रॉल को ढूंढ ढूंढ कर निकालता है जो हमारे दिमाग की किसी रग में फंस गया है, जिसकी वजह से लकवा हो गया है।
ये कोलेस्ट्रॉल का दुश्मन है। अगर चर्बी हमारे दिल की रगों में भर गई है तो उसको भी साफ़ कर देता है। हार्ट ब्लॉकेज जिसको कहते हैं, जिसकी वजह से सर्जरी होती है, उसको भी साफ़ करता है। मेरा तजर्बे का, मेरा अनुभव है, ये हर घर में होना चाहिए, चाहे मरीज़ हो या ना हो। और 45 साल के बाद ज़रूर पी लिया करें। ये एक तोहफ़ा है कुदरत की तरफ से, आप इन्हें दीजिए और धीरे धीरे उनको फ़ायदा मुमकिन
जी, अगले कॉलर हैं अशोक त्रिपाठी जी भदोही से, स्वागत है आपका।
हाँ नमस्कार।
नमस्कार, बताइए।
समस्या यह है मैडम कि हमारा जो है गोद स्याह आया और जैतून का सिरका नहीं आया। हकीम साहब बोले थे कि इन दवाओं को खाओ, 100 ग्राम है वो अश्वगंधा और उन्नाब और वो जो है सब सुरंजान आया।
हम्म हम्म
हम आर्डर दिए थे कि जो है गोद स्याह और जैतून का सिरका, बस दो दवा का।
ठीक है, तो आपके पास क्या पहुंचा है? आपके पास जैतून का सिरका नहीं पहुंच पाया है?
हाँ नहीं पहुंचा।
चलिए कोई बात नहीं, डिमांड ना बहुत ज़्यादा होती है इसलिए आगे पीछे थोड़े से रॉ मटेरियल हो जाते हैं, आपको परेशान नहीं होना है। एक चीज़ पहुंच गई है, दूसरी चीज़ भी कुछ ही दिनों में आपके पास पहुंच जाएगी, क्या पता आज या कल में ही पहुंच जाए। अगर आप कोई भी क्वेरी करना चाहते हैं, देखिए हेल्पलाइन नंबर एक और आपके टीवी स्क्रीन पे चल रहा है, आप इस पे कॉल करके पूछ सकते हैं कि आपका जो ऑर्डर है वो कहाँ तक पहुंचा है। लेकिन निश्चिंत रहिएगा, सिर्फ इसलिए थोड़ी देरी हो जाती है क्योंकि डिमांड बहुत बहुत ज़्यादा होती है दर्शकों, और हम यही कोशिश करते हैं कि आप तक असली और प्योर रॉ मटेरियल पहुंचाया जाए। तो आप एक बार हेल्पलाइन नंबर पे बात कर लीजिएगा। ये बात करते हैं अगले कॉलर से, स्वागत है आपका। हेलो, क्या नाम है आपका?
हेलो, अमृत भाई।
जी, आपका सवाल क्या है?
मेरे मैडम डायबिटीज है,
हाँ
डायबिटीज पेट में बीपी की तकलीफ है।
हाँ,
પછી મચ્છા હોય ને, મચ્છા, પાયલ મચ્છા,
अच्छा पाइल्स, ठीक है।
है।
आपकी उम्र क्या है?
मच्छा 35 साल है मेरे।
35 साल है।
जी जी,
हाँ, 35 साल है हकीम साहब के।
ठीक है ठीक है।
अच्छा देखिए, अभी मैं एक नुस्खा बता रहा था, वो डायबिटीज़ वालों के लिए, पाइल्स वालों के लिए, ब्लड प्रेशर वालों के लिए, और बहुत अच्छा नुस्खा है। दोबारा अगर आप सुन रहे थे और नहीं लिखा हो तो फिर मैं दोबारा दोहरा देता हूँ।
देखिए, नींबू का रस, अदरक का रस और लहसुन का रस 1-1 लीटर निकाल लें घर में, और एक आता है जैतून का सिरका 1 लीटर, ये इसमें मिला लें और 3-3 चम्मच छोटे चाय के चम्मच ये लिक्विड दिन में 3 बार पिएं, 2 बार से 3 बार तक पी सकते हैं। और खाने के पश्चात आपकी ये शुगर को भी बहुत फ़ायदा करता है और ब्लड प्रेशर, दिल का बहुत ख्याल रखता है, पेट को बहुत अच्छा रखता है और बवासीर का भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। आप ये पिया करें, आपकी सुरक्षा होना मुमकिन है।
जी, बिहार से नेक्स्ट कॉलर हैं ब्रज नंदन सिंह जी, स्वागत है आपका,
हाँ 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 सर,
बताइए, सवाल करिए।
हकीम साहब से ना
जी आदाब, धन्यवाद। बताइए क्या सवाल है?
सवाल है सर कि हमको ठेहुना में दर्द होता है और ठेहुना के नीचे टखना के ऊपर बहुत दर्द होता है, बुझे ना, और यही दर्द कभी कभी ऊपर डाड़ा तक चला जाता है। तो
हम्म
कितनी?
आपके यहाँ प्याज मंगा चुके हैं
हम्म।
अच्छा
और उसमें हम आयुर्वेद की दवा भी खा रहे हैं
ठीक है, कितने दिन से ले रहे हैं?
और अभी लिए है नहीं, कैसे खाएं?
अभी लिए नहीं हैं।
नहीं, अभी मंगा लिए हैं, बना लिए उसको, चूर्ण बना लिए
कितनी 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 दवाएं हैं, कितनी दवाएं हैं ये?
150 ग्राम।
ठीक है। अच्छा देखिए, इसको कूट के या पीस के पाउडर बना लें और चाहें तो चने की बराबर गोली बना लें। चना मतलब काबली चना होता है ना, बड़ा वाला काबली चना जिसे कहते हैं, उतनी गोली बना लें। यानी आधा ग्राम इसकी खुराक है एक वक्त की, और 2 टाइम खाना है। नाश्ते के बाद आधा ग्राम और रात को सोते वक्त आधा ग्राम खा लिया करें। आप इसे शुरू करें और 5-7 दिन इंतज़ार करें। किसी को 2 ही दिन में फ़ायदा शुरू हो जाता है, किसी को 5 दिन में होता है, किसी को 7 या 10 दिन में होता है। बस इतना सब्र ज़रूरी है, क्योंकि ये दर्द की दवा नहीं है। दर्द की दवा आप ज़रूरत पड़े तो खा सकते हैं और फिर कुछ दिन बाद तो वो छूट ही जानी है। और ये 150 ग्राम गोंद जो है ये 5 महीने चलता है। 1 ग्राम रोज़ से 150 ग्राम गोंद 5 महीने चलता है। 10-12 रुपये रोज़ की दवा है ये। और ये अपने ख़त्म होने से पहले आदमी के रोग को ख़त्म करने की ताकत रखती है।